Hi friends, welcome back to Everstudy Classes. तो my dear friends, उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत बढ़िया है, एकदम बढ़िया तरीके से अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं आने वाले एग्जामिनेशन की। और आज मेरे प्यारे दोस्तों आपके साथ जुड़े हैं कुछ CASE STUDY BASED सवाल डिस्कस करने के लिए जो कि INCOME TAX से हमसे पूछे जा सकते हैं। हालांकि चांसेस तो कम है कि INCOME TAX से CASE STUDY BASED सवाल आएगा, बट फिर भी हमारी तैयारी जो है पूरी होनी चाहिए। जैसा मर्जी सवाल आए हमें उसके लिए तैयार रहना है। तो आइए जी डिस्कस करते हैं CASE STUDY BASED MCQs। तो सबसे पहला वाला पैसेज आपके सामने आ चुका है। पहला पैसेज जो आपके साथ हमें डिस्कस करना है जी आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। तो इस पैसेज को जल्दी से रीड आउट कर लेते हैं। तो पैसेज कह रहे हैं कि Mister A wanted to file his return of income for the previous year 2021. He required assistance for which he has approached you. अब मिस्टर ए को पता चला कि भाई आप जो है एक इंटेलिजेंट पर्सन हो, आपको INCOME TAX की नॉलेज है, इसके लिए मिस्टर ए आपके पास आए हैं। उन्होंने कहा कि मेरी रिटर्न भरनी है दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बीस इक्कीस फाइनेंशियल ईयर की, असेसमेंट ईयर 2021-22 यहाँ पे हो जाएगा। तो सबसे पहले तो आपको नॉलेज होनी चाहिए कि 2020-21 फाइनेंशियल ईयर के हमारे क्या टैक्सेशन के प्रोविजंस हैं। तो अगर आपको ये नॉलेज है तो आगे प्रोसीड करते हैं। Mister A owned a house property in Mumbai. Mister A जो है उनके पास एक घर है मुंबई के अंदर और उन्होंने वो किराए पे दिया है 70,000 पर मंथ जो है वो उसका रेंट है। He claims that this was the only income which he earned during the previous year 2020-21. वो कह रहे हैं कि मेरी केवल यही इनकम थी 2020-21 के अंदर। आपने कहा ठीक है जी, आपने फिर भी उनकी बैंक स्टेटमेंट चेक करी कि कहीं और इनकम तो नहीं है जो कि उन्होंने छुपा ली है। आपको पता चला कि इसके अलावा, इसके अलावा उनकी बैंक अकाउंट में आपको दिख रहा है कि 23,975 रुपए क्रेडिट हुए थे, क्योंकि उनको INCOME TAX का रिफंड आया था। पिछले साल में INCOME TAX ज्यादा जमा करा दिया होगा और उसका रिफंड उन्हें आया, और उस रिफंड के अंदर पांच हजार सात सौ पचहत्तर, five seven seven five rupees जो थे वो interest on INCOME TAX refund थे। तो ये चीज भी आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। On 15th August 2020, the bank statement showed a credit of 55,000 which he claimed to have received as a gift from his grandchildren on his 60th birthday. इसके अलावा उन्हें 60th birthday पे अपने ग्रैंडचिल्ड्रन से गिफ्ट भी मिला, तो वो भी बैंक स्टेटमेंट में एंट्री आपको देखने को मिल रही है। और यहाँ पे आपको ये बात पे ध्यान देना है कि लिखा है 60th birthday, यानी कि 60 इयर्स के हो चुके हैं, सीनियर सिटीजन वो बन चुके हैं। ऑन फर्दर असेसमेंट आपने कुछ और जांच पड़ताल करी और आपको पता चला कि मिस्टर ए और उनकी वाइफ जो हैं वो ऑस्ट्रेलिया गए थे 2020-21 में। क्यों गए थे? क्योंकि उनकी डॉटर जो है ऑस्ट्रेलिया के अंदर है और इस उससे मिलने वो गए थे।
आपने उनका पासपोर्ट और डॉक्यूमेंट्स देखे तो आपको पता चला कि 27 सितंबर 2020 को वो यहाँ से निकले थे और 30 मार्च 2021 को वो वापस आए थे। अब यहाँ पे हमें इनका रेजिडेंशियल स्टेटस भी चेक करना पड़ सकता है। During the four years preceding the previous year 2020-21, both had stayed in India for 320 days. Prior to that, they had been staying only in India. इससे पहले वो केवल इंडिया में ही रहते थे। तो रेजिडेंशियल स्टेटस भी हमें इनका चेक करना पड़ सकता है। तो पैसेज एक बार अच्छे से रीड आउट कर लिया, अब मूव ऑन करते हैं हमारे क्वेश्चंस की तरफ। अगर आपको अभी भी लग रहा है कि पैसेज आपको ठीक से समझ में नहीं आया तो एक बार वीडियो को पॉज करके खुद से पैसेज को रीड आउट कीजिए, फिर ही आगे आप बढ़िएगा। लो जी, पहला ही सवाल हमारे पास आ गया कि हमें रेजिडेंशियल स्टेटस बताना है मिस्टर ए का फॉर द प्रीवियस ईयर 2020-21। तो आपको बताया जी कि मिस्टर ए हमारे पास जो हैं वो कब गए थे ऑस्ट्रेलिया? 27 सितंबर 2020 को गए थे और वापस आए थे आपके वो 30 मार्च 2021 को वापस आए थे। तो आपको निकालना पड़ेगा कि इंडिया में कितने डेज के लिए वो स्टे किए। अगर उनका स्टे जो है वो 182 डेज या फिर उससे ज्यादा है तो रेजिडेंट बन जाएंगे, या फिर दूसरी कंडीशन आप चेक करेंगे, बट दूसरी कंडीशन यहाँ पे आपकी पिट जाएगी क्योंकि आपके कॉम्प्रीहेंशन में, आपके पैसेज में लास्ट लाइन दे रखी थी कि 320 दिन ही रहे हैं पिछले चार सालों में, तो 365 दिन नहीं रहे, तो सेकंड वाली कंडीशन तो आप चेक नहीं कर सकते। तो केवल पहली कंडीशन चेक करनी है कि क्या 182 डेज या फिर उससे ज्यादा वो इंडिया में पिछले साल में रहे थे। अगर रहे थे तो रेजिडेंट बन जाएंगे। और इसके बाद आप चेक करेंगे अपनी आरओआर वाली कंडीशंस, जिसके अंदर आपको चेक करना है कि 10 में से दो सालों के अंदर रेजिडेंट होने चाहिए और सात सालों में कम से कम 730 दिन के लिए इंडिया में होने चाहिए। आरओआर वाली कंडीशंस तो इनकी दोनों पूरी हो जाएंगी, ये बात हमें क्लियर है क्योंकि हमें पता है कि पिछले चार सालों में तो बाहर गए हैं, उससे पहले तो ये इंडिया में ही थे, तो ये आरओआर वाली कंडीशंस तो पूरी हो जाएंगी। हमें पहले रेजिडेंट वाली कंडीशन चेक करनी है। तो निकालो जी, 27 मार्च से गए ये और 30 मार्च को वापस आए, इंडिया में कितना समय रहे? सर ये इंडिया में ना, ये अप्रैल के अंदर इंडिया में रहे, मई में रहे, जून में रहे, जुलाई में रहे, अगस्त में रहे, उसके बाद 27 सितंबर तक रहे और अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च में तो नहीं रहे। मार्च के अंदर केवल दो ही दिन रहे, मार्च के अंदर केवल दो ही दिन रहे। इन सबके डेज का टोटल निकालिए, डेज का टोटल निकालिए, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं इनके डेज का हमने टोटल किया, ये निकल कर आया 182 डेज। 182 डेज निकल कर आया तो बिल्कुल ये यहाँ पे रेजिडेंट बन गए। 182 डेज और मोर के लिए अगर आप इंडिया में रहे हैं during the previous year, you become resident in India, इसलिए ये रेजिडेंट होंगे। और क्योंकि आरओआर वाली दोनों कंडीशन ये पूरी करते, इसीलिए ये रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरीली रेजिडेंट जो है वो यहाँ पे बन जाएंगे। तो इनकी बाहर की भी कोई इनकम होती वो भी इंडिया में टैक्सेबल हो जाती, बट फिलहाल बाहर से तो कोई इनकम है नहीं। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो यहाँ पे बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी का।
चलिए तो अगला सवाल हमारे पास है। देखो जी, ये सवाल डिस्कस करेंगे ना, उससे कहीं ना कहीं आपके पूरे INCOME TAX की रिवीजन हो जाने वाली है। यहाँ पे सवाल है, which of the following statements is correct with respect to advance tax liability of Mister A for previous year 2021। तो बोला कि advance tax liability shall not arise to Mister A since he is a non resident. दूसरा है advance tax liability shall not arise since Mister A is a resident senior citizen and he has no income chargeable under the head PGBP. Advance tax liability shall arise since he is a non-resident. Advance tax liability shall arise since his tax liability is not less than 10,000. अब बताइए क्या मिस्टर ए को एडवांस टैक्स जमा करवाना है या फिर नहीं करवाना? देखो अगर जनरली बात करूं तो अगर आपकी टैक्स लायबिलिटी 10,000 से ज्यादा बनती है तो आपको एडवांस में टैक्स जमा करवाना पड़ता है। बट यहाँ पे एक रिलैक्सेशन दी गई है हमारे सीनियर सिटीजन्स को। आप जानते हैं कि मिस्टर ए सीनियर सिटीजन है क्योंकि सिक्सटीएथ बर्थडे उन्होंने सेलिब्रेट किया था लास्ट ईयर। अगर सीनियर सिटीजन है आप और अगर आपकी कोई profit and gains of business और प्रोफेशन हेड की पीजीबीपी हेड की कोई इनकम नहीं है तो आपको एडवांस टैक्स जमा करवाने की जरूरत नहीं है। इसीलिए यहां पे हमारा जो आंसर बनेगा that is going to be option number B. तो एडवांस टैक्स वाले प्रोविजंस भी यहां पे आपके रिवाइज हो गए होंगे। अगला सवाल, gift received from grandchildren by Mister A. आपको बताया ना कि सिक्सटीएथ बर्थडे पे उनके ग्रैंड चिल्ड्रन ने 55,000 उनको ट्रांसफर किए बैंक में। तो बताइए जी ये क्या टैक्सेबल होगा उनके लिए या फिर नहीं होगा? तो यहां पे पहला ऑप्शन है taxable with amount of rupees 5000, दूसरा है taxable with amount of rupees 55,000, exempt from tax या फिर नन ऑफ द अबव। तो माय डियर फ्रेंड्स यहां पे आपको ये चीज पहचाननी है कि INCOME TAX लॉ हमें कहता है कि अगर आपको कोई गिफ्ट मिल रहा है और वो मिल रहा है आपको अपने रिलेटिव से तो वो आपके लिए एग्जेम्प्ट है, वो टैक्सेबल नहीं है। सवाल ये उठता है क्या हमारे ग्रैंड चिल्ड्रन हमारे रिलेटिव हैं या फिर नहीं है? तो माय डियर फ्रेंड्स बिल्कुल क्लियर है यहाँ पे हमारा टैक्स लॉ ये कहता है कि आपके ग्रैंड पेरेंट्स ग्रैंड चिल्ड्रन दोनों रिलेटिव्स हैं और इसीलिए आपका जो आंसर है यहाँ पे बनेगा ऑप्शन नंबर सी कि ये टैक्सेबल नहीं होने वाला, it is going to be exempt from tax. लो जी अगले सवाल पे आ गए हैं। अगला सवाल देखते हैं कि आप आंसर कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते। अगला सवाल है मिस्टर ए ने आपको रिक्वेस्ट किया कि आपकी टैक्स लायबिलिटी निकाल कर बताएं। सर ये कैसा सवाल पूछ लिया मिस्टर ए ने? मिस्टर ए क्या चाहते हैं हमसे, हम उनकी टैक्स लायबिलिटी निकालें, इतना कठिन सवाल पूछ रहे हैं। चलिए कोई बात नहीं, ट्राई करेंगे। For the assessment year 2021-22 in a manner such that his tax liability is minimum. तो आपको ऐसे निकालना है कि उनकी टैक्स लायबिलिटी कम से कम आए। तो क्या कहना चाह रहा है वो? वो कहना चाह रहा है कि आपको मालूम होगा कि सरकार ने असेसमेंट ईयर 21-22 से आपके पास दो सेट ऑफ रेट्स जो है वो प्रोवाइड किए हैं।
आपके पास दो सेट ऑफ रेट्स हैं, एक वो सेट ऑफ रेट्स है जिसमें आप डिडक्शन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं और फिर आपको टैक्स जो है अकॉर्डिंगली स्लैब रेट के हिसाब से देना पड़ेगा। और दूसरी हमारी नई टैक्सेशन रिजीम, अगर आप नई टैक्सेशन रिजीम को ऑप्ट करते हैं तो उस केस में तो उस केस में यहाँ पे आपके पास फायदा यह है कि आपको कम रेट पे टैक्स देना पड़ेगा, बट इसमें कोई डिडक्शन आपको नहीं मिलती। अब मिस्टर ए की कोई डिडक्शन वगैरह तो है ही नहीं, कोई एलआईसी नहीं है, कोई एटीसी की डिडक्शन नहीं है, तो इनके लिए नई जो रिजीम है वो हेल्पफुल यहाँ पे हो सकती है। तो आइए निकालते हैं कि कितना टैक्स इनका बनेगा दोनों केसेस के अंदर। तो अगर इनका हमें टैक्स निकालना है तो सबसे पहले तो इनकी टोटल इनकम आपको निकालनी पड़ेगी। देखो हमें सवाल में बताया है कि मिस्टर ए जो है उन्हें केवल रेंटल इनकम हो रही है, 70,000 पर मंथ रेंट मिल रहा है, 12 महीने के लिए रेंट मिला तो उनकी रेंटल इनकम कितनी हो गई, 8,40,000 हो गई। ठीक है जी, इसमें से आप सभी जानते हैं कि हमें 30% की स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलती है और इसीलिए हमारी जो नेट इनकम निकल कर आएगी वो 5,88,000 ही निकल कर आएगी। इसके अलावा interest on income tax refund is taxable under the head other sources, तो इसको भी आपको यहाँ पे इंक्लूड करना है। इन दोनों को ऐड करके आपकी जो टोटल इनकम निकल कर आई, टैक्सेबल इनकम निकल कर आई, it comes out to 5,93,775। ठीक है जी, ये आपकी टोटल इनकम यहाँ पे निकल कर आई। अब इस पे आपको टैक्स कंप्यूट करना है। एक तो हमारे नॉर्मल प्रोविजंस हैं। नॉर्मल प्रोविजन क्या कहते हैं, वो कहते हैं सीनियर सिटीजन को 3 लाख तक कोई टैक्स नहीं देना, 3 लाख से जो 5 लाख तक की इनकम है उस पर 5% देना है, यानी कि 2 लाख का 5% 10,000 देना है, और 5 लाख से जो ऊपर है उस पर 20% देना है। तो इनकी 93,775 जो है उस पर ये 20% पे करेंगे, ये निकल कर आएगा 18,755। इन दोनों को आप ऐड करेंगे, ऐड करके जो फिगर आएगी उसमें 4% आप education and health cess add करेंगे और सेस ऐड करके आपकी जो टोटल फिगर मिले बनेगी that will going to be the total tax liability, वो आपकी यहाँ पे 29,910 निकल कर आएगी। तो ये तो हमारी पुरानी रिजीम है, जनरल रिजीम है। अगर बात करें नई रिजीम की, नई रिजीम में हमारे पास यहाँ पे क्या प्रोविजन बनाए गए हैं, तो नई नई रिजीम में बताया गया कि यहाँ पे आप जो है कम रेट पर टैक्स पे कर सकते हैं अगर आप डिडक्शन नहीं लेते, डिडक्शन यहाँ पे है ही नहीं कोई। और यहाँ पे बताया कि पहले 2.5 लाख तक, जी हाँ, यहाँ पे पहले 2.5 लाख तक हम कंसीडर करेंगे, यहाँ पे सीनियर सिटीजन के लिए कोई स्लैब रेट चेंज नहीं है। पहले 2.5 लाख पे आपको कुछ नहीं देना, अगले 2.5 लाख पे आपको 5% देना है यानी कि 12,500। अगले जो आपकी इनकम है उस पे आपको 10% देना है, 93,775 पे आपको 10% देना है यानी कि 9378 देना है। इसका टोटल आप करेंगे, फिर इस पे भी 4% सेस आप जोड़ेंगे, फिर अपनी टैक्स लायबिलिटी निकालेंगे, वो निकल कर आएगी 22,750। तो यहाँ पे आपको जो नई रिजीम है वो ज्यादा फायदा पहुंचा रही है, इसीलिए मिस्टर ए नई रिजीम को फॉलो करेंगे और हमारा जो आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है वो बन जाएगा।
आइए जी, आखिरी सवाल इस पैसेज से जुड़ा हुआ सवाल है, Mister A had given the house property at Mumbai on rent to Mister T, a salaried employee. Is there any requirement to deduct tax at source on such rent by Mr. T? If yes, what would be the amount of TDS to be deducted? तो आपको बताना है कि क्या टीडीएस कटेगा या फिर, और साथ ही आपको ये बताना है कि अमाउंट कितना होगा। पहला बताया कि कोई रिक्वायरमेंट नहीं है और दूसरा कह रहे हैं कि yes there is a requirement और अमाउंट भी आपको दिया गया है। तो यहाँ पे आपके लिए रेलेवेंट है section 194 IB of the income tax law. ये कहता है कि अगर कोई सैलरीड पर्सन है और वो पचास हजार रुपए से ज्यादा हर महीने का रेंट पे करता है तो उसे उसमें पांच परसेंट टीडीएस काटना होगा। तो आठ लाख चालीस हजार पे उसका पांच परसेंट फोर्टी टू थाउजेंड बनता है। नॉर्मल केसेस में वो यही टीडीएस जो है काटता जमा कराता, बट my dear friends 2020-21 के दौरान हमारी सरकार ने रिलैक्सेशन दी है कि सारे जो टीडीएस के रेट है वो 25% से कम कर दिए जाएंगे। कोरोना से लड़ने के लिए, लिक्विडिटी को बनाए रखने के लिए सरकार ने ये रिलैक्सेशन दी थी, इसलिए हमारा जो टीडीएस है बयालीस हजार नहीं होगा, इससे 25% कम होगा, यानी कि हमारा इकतीस हजार पांच सौ का टीडीएस होने वाला है और इसीलिए हमारा आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी का बनेगा। तो काफी सारे टैक्स प्रोविजंस आपके एक ही सवाल में चेक हो गए। अगर ऐसा सवाल एग्जामिनेशन में पूछ लेते हैं तो आपको पूरी नॉलेज होनी चाहिए INCOME TAX की, तभी आप इसे आंसर कर सकेंगे। चलिए जी, अब आते हैं अगले सवाल के ऊपर। अब अगला वाला बहुत ज्यादा ट्रिकी नहीं है, थोड़ा सा आसान है ये सवाल है, income from house property is one of the important heads of income under the Income Tax Act. The taxpayers have been in particular keen to know about the exemptions and deductions available to them on a repayment of interest and principal of the loan obtained to purchase the house property if that house property is let out or self-occupied. The amount of interest on borrowed capital of the current year is available under the head house property. Further repayment of principal is available under section 80C to individuals and Hindu undivided families. तो अब तक आप पहचान ही चुके होंगे, इस पैसेज के अंदर बात हो रही है income under the head house property की, और उसमें भी बात कर रहा है कि आपको डिडक्शंस क्या-क्या मिलती हैं, specially in the case of interest on loan. आपने घर खरीदने के लिए कोई लोन लिया, उसकी आपको इंटरेस्ट और प्रिंसिपल की डिडक्शन मिलती है, उसकी बात यहाँ पे हो रही है। Annual value of the property of which the assessee is the owner is chargeable to income tax under the head house property. It is imperative to note though that the purpose of occupation is also a determinant. For example, a property that is occupied for the purpose of business or profession carried on by him is not chargeable under the head income from house property, which deals with self-occupied or let out properties for residential use. तो यहाँ पे कह रहे हैं कि आपका जो पर्पस है, जिस पर्पस के लिए हाउस प्रॉपर्टी को ऑक्यूपाई किया हुआ है, वो भी यहाँ पे रेलेवेंट है। तो अगर आपने हाउस प्रॉपर्टी को किराए के लिए दिया है तो, तो आपकी इनकम यहाँ टैक्सेबल होने वाली है। बट अगर आप हाउस प्रॉपर्टी को खुद अपने बिस-, बिस-, अपने बिजनेस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस केस में वो आपकी इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी नहीं मानी जाएगी, वो आपकी बिजनेस की इनकम फिर निकल कर आएगी।
तो आते हैं जी अपने सवालों की तरफ। कुछ सवाल इस पैसेज से होंगे, कुछ सवाल आपकी general understanding of the income tax law के ऊपर होने वाले हैं। पहला सवाल है, a house property is taxable under the head income from house property on satisfaction of which of the following conditions. कौन सी कंडीशंस पूरी करेंगे तभी आपकी इनकम हाउस प्रॉपर्टी हेड में टैक्सेबल होगी। पहली ऑप्शन है there should be a property consisting of any land और बिल्डिंग appurtenant thereto. दूसरी है assessee should be the owner of a property. House property should not be occupied by the assessee for the purpose of any business or profession carried on by him. और ऑप्शन 4 है ऑल ऑफ द अबव। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि ये सारी कंडीशंस आपको पूरी करनी होगी तभी आपकी इनकम हाउस प्रॉपर्टी हेड में टैक्सेबल होगी, और इसलिए हमारा आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बनेगा। अगर आप ये सारी कंडीशंस भूल चुके हैं तो एक बार जरूर हाउस प्रॉपर्टी को जाकर रिवाइज कीजिए ताकि आपको ये सारी कंडीशंस जो हैं ध्यान में आ जाएं। तो यहाँ पे आंसर होगा जी ऑप्शन नंबर डी का। चलिए तो आते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है amount of interest on borrowed capital of the current year in respect of let out house property is. तो बात कर रहे हैं कि आपने हाउस प्रॉपर्टी के लिए लोन लिया, अब उस लोन का आपको इंटरेस्ट पे करना है, उसकी डिडक्शन आपको कैसे मिलेगी? Deduction under the house property head, deduction under section 80C along with other deductions, not allowable as deductions, या फिर नन ऑफ द अबव। तो अगर आपकी लेट आउट हाउस प्रॉपर्टी है या फिर हाउस प्रॉपर्टी है, आपने उसको खरीदने के लिए लिया था कोई लोन, आपने लिया था कोई लोन, अब उस लोन को आपको चुकाना है, उसका आपको इंटरेस्ट भी चुकाना है, मूल भी चुकाना है, और आपको उसका इंटरेस्ट भी चुकाना है यानी कि ब्याज चुकाना है, और साथ ही आपको चुकाना है प्रिंसिपल का अमाउंट यानी कि मूल भी आपको चुकाना है। तो जो इंटरेस्ट की आपको रिडक्शन मिलती है वो मिलती है हाउस प्रॉपर्टी हेड के अंदर ही। आप अपनी इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी निकालते हैं तो उसमें इंटरेस्ट जो है उसको लेस कर देते हैं और नेट इनकम निकाल लेते हैं। और अगर आपने कोई प्रिंसिपल की रीपेमेंट करी वो अमाउंट भारी होगा, इसीलिए उसकी रिडक्शन आपको सेक्शन 80C के अंदर मिलती है अलॉन्ग विद अदर डिडक्शंस। तो यहाँ पे बात हो रही है इंटरेस्ट की, इसीलिए हमारा आंसर यहाँ पे बनने वाला है ऑप्शन नंबर ए का, कि ये आपको अलाउ होगा under the head house property. अगला सवाल, a property that is occupied for the purpose of business profession carried on by him is. तो बताइए जी, एक पर्सन ने प्रॉपर्टी ऑक्यूपाई कर रखी है, ऑक्यूपाई कर रखी है अपने बिजनेस प्रोफेशन के लिए, तो उस केस में वो चार्जेबल होगी हाउस प्रॉपर्टी में या फिर नहीं चार्जेबल होगी हाउस प्रॉपर्टी में, और उसका रीजन भी आपको बताना है पर्पस ऑफ ऑक्यूपेशन को रिलेट करके। तो इसी पैसेज में क्लियरली लास्ट में स्पेसिफाइड है कि अगर आप प्रॉपर्टी का इस्तेमाल कर रहे हो अपने बिजनेस और प्रोफेशन के लिए तो वो आपकी income from house property head में टैक्सेबल नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि आपका जो पर्पस ऑफ ऑक्यूपेशन है वो एक इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट है टैक्सेबिलिटी का।
अगर आप ऑक्यूपाई कर रहे हैं रेजिडेंशियल पर्पस के लिए, आपने रेजिडेंस के लिए किसी को किराए पे दी है प्रॉपर्टी, तो तो हाउस प्रॉपर्टी हेड में टैक्सेबल है। बट अगर आप उस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल कर रहे हैं, उसे ऑक्यूपाई कर रहे हैं अपने बिजनेस के लिए, तो फिर उस केस में वो बिजनेस प्रोफेशन की जो इनकम है उसमें कंसीडर होगी, ना कि आपके हाउस प्रॉपर्टी की इनकम में। इसीलिए आंसर हमारा सीधा सीधा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है वो बन जाएगा। चलिए अगला सवाल है, gross annual value of house property is higher of. तो जीएवी हाउस प्रॉपर्टी की आपको निकालनी पड़ती है इनकम कंप्यूट करने के लिए। जीएवी का क्या फॉर्मूला है? It is higher of expected rent and actual rent received receivable, standard rent and actual rent received receivable, fair rent and actual rent received receivable, या फिर नन ऑफ द अबव। तो हमारी जो जीएवी है उसको आप कैसे निकालते हैं? GAV is the higher of expected rent and actual rent. GAV is the higher of expected rent and actual rent. और आपका एक्सपेक्टेड रेंट क्या होता है यहाँ पे? Expected rent is the higher of fair rent, fair rent यानी कि पड़ोस के घर का रेंट, म्यूनिसिपल वैल्यू जो कि म्यूनिसिपल अथॉरिटीज ने फिक्स की है, इन दोनों का हायर, बट ये स्टैंडर्ड रेंट से ज्यादा नहीं हो सकता। जो हमारे पास स्टैंडर्ड रेंट फिक्स्ड है इस एरिया का, उससे ज्यादा ये नहीं हो सकता। So this is the formula of expected rent. तो फिलहाल हमारा जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए का यहाँ पे बन जाएगा। अगला सवाल है, which of the following is not true about municipal taxes while computing income under the head house property? तो आप हाउस प्रॉपर्टी हेड की इनकम निकाल रहे हैं, उसके अंदर म्यूनिसिपल टैक्सेस का क्या यहाँ पे ट्रीटमेंट रहता है उसके बारे में कुछ पॉइंट है। The taxes including service tax, fire tax, conservancy tax, education, water tax etcetera levied by any municipal authority और local authority in respect of any house property. तो बोल रहे हैं कि इन टैक्सेस के अंदर क्या चीजें आती है, municipal taxes include these things. तो बिल्कुल सही है, यही सब चीजें आएंगी। Deduction in respect of municipal taxes will be allowed in determining the annual value of the property to the owner on accrual basis. लिखा है अक्रूअल बेसिस, तो फिलहाल तो ये मुझे गड़बड़ लग रही है कुछ। आगे चलते हैं। Even when the property is situated outside India, outside the country, taxes levied by local authority in that country are deductible in deciding the annual value of the property. तो अगर आपकी प्रॉपर्टी मान लीजिए लंदन में है, तो लंदन में जो उस पर म्यूनिसिपल टैक्सेस लग रहे हैं आप उनको भी घटाएंगे अगर आपकी, आप निकाल रहे हैं income from house property India के अंदर। Where the tax on property is enhanced with a retrospective effect by municipal or local authorities and the enhanced tax relating to prior years, prior year is demanded during the assessment year, the entire demand is deductible in the assessment year. तो यहाँ पे म्यूनिसिपल टैक्सेस को लेकर कुछ पॉइंट दे रखे हैं। तो यहाँ पे आपका पहला पॉइंट सही है, तीसरा भी सही है, चौथा भी सही है।
तीसरा पॉइंट क्यों सही है? क्योंकि मान लीजिए मैं इंडिया का रेजिडेंट हूं और मेरी कोई इंडिया से बाहर प्रॉपर्टी है, मुझे उसकी इनकम निकालनी है, तो फिर उस केस में भी मैं म्यूनिसिपल टैक्सेस को डिडक्ट करूंगा। चौथा इसीलिए सही है क्योंकि म्यूनिसिपल टैक्सेस की डिडक्शन हमें पेड बेसिस पे मिलती है, तो अगर कोई पिछली डिमांड आपकी इस साल अराइज हो गई और उसकी भी आपने पेमेंट कर दी तो भी आपको उसकी डिडक्शन इस साल में मिल जाएगी। फर्क नहीं पड़ता कि वो इस साल की नहीं है, पिछले सालों की है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको पेमेंट बेसिस पे डिडक्शन यहाँ पे मिल जाती है। और यही चीज यहाँ पे लिखी है कि अक्रूअल बेसिस पे नहीं, आपको पेमेंट बेसिस पे डिडक्शन मिलेगी, इसलिए ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा। Thank you my dear friends. तो ये था हमारा डिस्कशन आज के सवालों के ऊपर। उम्मीद करते हैं कि INCOME TAX के बारे में ये सवाल डिस्कस करके आपको बहुत सी नई चीजें पता चली होंगी, पुरानी चीजें रिवाइज हो चुकी होंगी। Bye friends, take care, all the best. पढ़ाई करते रहिए, मेहनत करते रहिए। Bye bye.